है आलो बच्चो स्टार्ट करें दीके हम इस कुर्शन को कम पाउंड एक्वैनिल वारक आज अंकी डिपरेसेंट आज वैल एस एंटी हाइपर संसीटिव हैवे स्ट्रुक्चर ये कम पाउंड होता है ड्रग होता है जिसका इस्वाल हम एंटिडिप्रेसेंट की तरह से एनेक्जिटी दूर करने के लिए या एंटि हाइपर सेंसेटिव ब्लड प्रेशर वगेरा के लिए भी कई बार इस्समाल कर लेते हैं यह जो इक्वेनिल कंपाउंड होता है क्या होता है इसका यह structure होता है एक कार्बन पर CH3 CH3 एंड CH3 एंड CH3 यह कार्बन अगर मैं कनेट करता हूं अगर यहाँ 2H और लगे होते हैं इधर 1H इधर 1H तो यह नियो पेंटेन होता इस नियो पेंटेन से सुचना शुरू करो, इस नियो पेंटेन पर जब हम कोई एक ग्रूप कनेक्ट करते हैं औक्सीजन, C-डबल बौन औक्सीजन, NH2 यह अमाइड ग्रूप है, इतना यह C-डबल बौन औक्सीजन, अक्सीजन, एस्टर ग्रूप है एक साइड एस्टर ग्रूप है, एक साइड ये अमाइड ग्रूप है, दूसरी तरफ भी सेम ग्रूप होता है, CH2, इसके साथ अक्सीजन, इसके साथ C double bond oxygen, and NH2 लगा होता है, ये एक साइड ग्रूप है, और इतना ग्रूप ये अमाइड ग्रूप हो जाता है, ये स्ट्रक्चर है, एक वेनल का, अब हम इसे डिसाइड कर सकते हैं, कौन सा है, ए में देखते हैं, ए ठीक है ये स्ट्रक्चर, लेकिन इस ए में तो ये एक अलकायल ग्रूप अलग है, या तो methyl group होना चाहिए था तो A हमारा answer नहीं है B की बात करते हैं B हमारा answer होना चाहिए C, CH3, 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 CH2 के साथ O लगा होना चाहिए यह O यहां पर ना होकर इस position पर होगा यहां पर इसे थोड़ा correct कर लेना आप लोग C, O, O, CH2 यहां पर यह आ गया यह molecule B कहलाएगा B molecule ही equinil है यह तो barbuterate होते हैं C तो हमारा answer नहीं है यह तो जब कोई urea molecule melonic acid के diethyl derivative के साथ reaction करता है तो barbuterate बनते हैं barbuterate होते हैं यह भी anti-depressant की तरह से इस्तमाल होते हैं तो यह molecule हमारा B भी नहीं हो गए तो I mean and simple और final answer हमें करना चाहिए इसमें B B is our final answer Thank you very much and good luck